बार जो है सो गुंजन सिंह जी भोजपुरी के स्टार गायक है, वो आ रहे हैं। शिवेश मिश्रा जी हमारे मिथिलांचल के हैं, भोजपुरी गाना भी गाते हैं, वो आ रहे हैं। उसके बाद आपको सुपर स्टार अक्षरा सिंह जी आ रहे हैं। लेकिन अभी आप हमको एक करोड़ रुपया दीजिएगा कि जाओ कलकत्ता में मेला देखाओ, लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे। वो आत्मा से जुड़े हुए हम लोग। इसीलिए जब हम लोग जन्म हम लोग का हुआ था तो कांधा पे आते थे, ऐसे माँ बाप के कांधा पे। जब पैदल चलने लायक हुए तो उंगली पकड़ के आते थे। जब खुद से चलने लायक हुए तो घर में बहुत सारे बच्चे होते थे, गेस्ट लोग आते थे, वो सबके साथ झुंड बना के आते थे। जब स्कूल में गए तो स्कूल के दोस्तों के साथ रहते थे। हम लोग का तो जो, जो उम्र है इसी भाव में गुजरा है यहाँ पे। लेकिन रावण दहन जो हम लोग के यहाँ हो रहा है इस बार, वो रावण दहन कहीं नहीं हो रहा है। पूरा डिजिटल है, तीर भी छूटेगा डिजिटली। यहाँ से लेके नदी तक जो है सो वो पाठा का लाइन लगा हुआ रहता है, लोग चढ़ाते हैं, लोग ऐसा बताते हैं कि उनकी मनोकामना पूर्ण हुई। हालांकि खोइछा भरने वाला आपको जो दिखेगा कहाँ कहाँ से, पूरा मिथिलांचल से, सहरसा, मधेपुरा, बेगूसराय, दरभंगा, सीतामढ़ी। अब भैया पूरा केलुआ घाट से गाड़ी उड़ी नहीं घुस पाता है, इतना गाड़ी आ जाता है, स्टैंड चार चार को बनाना पड़ता है। इसको हम अभी जी रहे हैं। हम आपको बताते हैं कि जब पट खुलता है उस जयकारा के बीच में ऐसा लगता है कि आपको सीधा भगवान से भेंट हो गया है, आपका आत्मा पवित्र हो गया है, आपका मन शुद्ध हो गया है, आप भगवान से जुड़ गए हैं। कल से ही हमारे लगमा गांव में, कल से ही राजेश्वरी ऋषिवर महारानी जी से भागवत कथा का जो है सो प्रारंभ हुआ। और आप कथा क्या सुनिएगा, आप राजेश्वरी ऋषिवर जी का आप उनका काया देख लीजिए, उनका चेहरा देख लीजिए, उनका ओजस्व देख लीजिए, वो देखने के बाद ही आपको जो है सो पुण्य की प्राप्ति हो जाएगी।
एक विशेष तेज है उनके चेहरे पर।
विशेष तेज है, मतलब हम दंग रह गए। बाद में की लगमा जरूर आइए एक बार दुर्गा मेला में, और जो बच्चे एंजॉय करते हैं उसको छोड़ दीजिए, आकर के माता की मूर्ति के सामने दो मिनट खड़ा हो जाइएगा, आपके जीवन का सारा जो आपके अंदर बुराई है ना वो अपने आप दुख मर जाएगा, आपको मांगना उंगना नहीं पड़ेगा।
नमस्कार दोस्तों, मिथिलांचल की पावन धरती लगमा ग्राम में आप सभी का एक बार फिर से तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस धरती पर मैया दुर्गा की भव्यता इस बात से आंकी जा सकती है कि यहाँ पर राष्ट्रीय ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर लोग जो है यहाँ पर मन्नतों को लेकर के आते हैं। अगर मिथिलांचल की बात करें तो मिथिलांचल के हर एक जिले से लोग मन्नतों के मद्देनजर आते हैं और खुशी होकर के लौट जाते हैं। तो आइए यहाँ के ग्रामवासी और मेला समिति के सदस्य से यहाँ की स्थापना से लेकर के रावण दहन तक की जो व्याख्या है उसको सारांश में जानते हैं। नमस्कार राजा जी, आपका गांव वाला 108 में बहुत बहुत स्वागत है।
आपका <laughs> आपका भी बहुत बहुत स्वागत है हमारे गांव में। पहले भी आप गांव में आए हैं, लेकिन हाँ, मेला के उद्देश्य से पहला दिन आए हैं और मेला में आए हैं तो आपको निश्चित रूप से वो फील आ गया होगा मेला वाला।
जी, पहला दिन आए हैं, मतलब मेला के। जी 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 बिल्कुल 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 पहली बार आए हैं, इतनी भव्यता हमने देखी तो कहीं ना कहीं मन में उत्सुकता बढ़ती ही चली जा रही है।
क्या?
जब आप बोल रहे थे पिछले इंटरव्यू में, कहीं ना कहीं और बढ़ गई।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
जी
देखिए, मेला तो जी जीने का चीज होता है।
जी जी
मेला को हम अपने मुख से आपको क्या व्याख्या करें। हाँ, हम आपको ये बता देते हैं कि मेला में है क्या क्या ये बार।
जी
आप अपने आइए और अपने महसूस कीजिए। इस बार देखिए, मेला में सबसे बड़ा चीज़ जो हम लोग के यहाँ होता है, आप दो तरह के लोग हैं, दो तरह के लोग हैं गांव के अलावा जो दो तरह का बात पूछते हैं। एक लोग हैं जो पूछते हैं कि इस बार लगमा मेला में कलाकार कौन आ रहा है, ठीक है।
जी।
और एक लोग हैं वो पूछते हैं कि इस बार पूजा कैसा हो रहा है, ठीक है।
जी जी दोनों माइंडसेट के लोग हैं,
तो हम दोनों चीज़ आपको बता दें। हाँ, दोनों माइंडसेट के लोग हैं। एक ऐसे ही माइंडसेट के लोग, लगमा में कौन कलाकार आ रहे हैं, चूंकि एक हाँ, युवा वर्ग एक सिलसिला बना हुआ है स्टार लोग के आने का, तो वो खोजता है कि लगमा में कोई ना कोई स्टार इस बार आएगा, तो पहले ही पहले वही चीज़ बता देते हैं।
युवा वर्ग। जी
तो इस बार जो है सो गुंजन सिंह जी भोजपुरी के स्टार गायक है, वो आ रहे हैं।
जी
शिवेश मिश्रा जी हमारे मिथिलांचल के हैं, भोजपुरी गाना भी गाते हैं, वो आ रहे हैं। उसके बाद आपको सुपर स्टार अक्षरा सिंह जी आ रहे हैं। अब सुपर स्टार इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो कलाकार कितनी बड़ी है वो मायने नहीं रखता है, लेकिन उनको देखने के लिए लोगों का हुजूम जुट जाता है, किसी भी कोना में जाए तो उसी को तो स्टार बोलते हैं।
जी जी बिल्कुल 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 बिल्कुल। और भोजपुरी की शेरनी कही जाती है।
हाँ बिल्कुल, निश्चित रूप से। और दूसरा है कि एक महिला होते हुए वो पुरुष कलाकार को टक्कर देती है, ये सबसे बड़ी चीज़ है।
हम्म।
एक पुरुष कलाकार को टक्कर देती है, पुरुष प्रधान समाज है ना हमारा, तो ये मनोरंजन का चीज़ हो गया।
जी जी जी
आपका जो ये होगा दसवीं के दिन होगा, दसवीं के दिन होगा, ये आपको आठ बजे रात से होगा, चौबीस तारीख को होगा ये सब कार्यक्रम।
जी जी चौबीस तारीख। जी।
और, और इसमें जो है सो ऑटोमेटिक लोग बहुत सारे आते हैं और इस बार बहुत ज़्यादा भीड़ यहाँ पे होने का संभावना है, उस हिसाब से तैयारी की जा रही है। अब आपको मेला का बता देते हैं। कल कलस्थापन हुआ है, कलस्थापन हुआ है और भव्यता के साथ कलस्थापन हुआ। आप वीडियो देखे होंगे, बड़े बड़े बैंड वाले आते हैं, पचास पचास लोगों की टीम के साथ पूरा बैंड बाजा बजा करके, और यहाँ पे विद्वान पंडित जी लोग आते हैं। एक एक मंत्र का उच्चारण जो होता है वो विधिवत होता है, विधिवत। एक भी उच्चारण जो है वो स्पष्ट न हो या ऐसा न कि मतलब जो लिख, हमारे वेद में है, हमारे ग्रंथ में है, उसके अलावा उच्चारण हो जाए, मतलब विधिवत, नहीं तो वो पूजा जो है सो गलत मान।
अपने क्षेत्र में विद्वान, दक्ष।
हाँ, दक्ष दक्ष लोग पूजा करवाते हैं, वो हमारी सबसे बड़ी चीज़ है। और कलस्थापन हुआ है, उसके बाद कल से ही हमारे लगमा गांव में कल से ही राजेश्वरी ऋषिवर महारानी जी से भागवत कथा का जो है सो प्रारंभ हुआ। और आप कथा क्या सुनिएगा, आप राजेश्वरी ऋषिवर जी का आप उनका काया देख लीजिए, उनका चेहरा देख लीजिए, उनका ओजस्व देख लीजिए, वो देखने के बाद ही आपको जो है सो पुण्य की प्राप्ति हो जाएगी।
एक विशेष तेज है उनके चेहरे पर।
विशेष तेज है, मतलब हम दंग रह गए। कल जब वो उतरी गाड़ी से राजेश्वरी ऋषिवर जी, हम दंग रह गए। हम बहुत कथा सुने थे, बहुत बाबा लोग, तो बाबे लोग हम लोग बोलते हैं, देखे थे, लेकिन जब इनको देखे ना तो ऐसा लगा कि जैसे मूर्ति उर्ति का जो कढ़ाई होता है, सरस्वती जी के मूर्ति, माता के मूर्ति का, लक्ष्मी जी, सेम वैसे ही लग रही थी। और चेहरा पे एकदम एक शांत भाव और मुस्कुरा रही थी। अभी आपको दिखाएंगे, आप भी देख करके दंग रह जाएंगे, समझे। उसके बाद हम जाने वाले थे मेला से, चूंकि सत्संग में जनरली होता है कि आप बड़े बुजुर्ग पूरे लोग आते हैं, खास सुनते हैं, उनको जब देखे हम जो है सो उनके पीछे पीछे अब घूम रहे हैं उनको देखने के लिए।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
मतलब जनरली आप वैसा फेस नहीं देखिएगा।
पहली बार आई हैं?
हाँ, पहली बार, मतलब इंसान तो आप करोड़ों में है अपने यहाँ, है कि नहीं, जहाँ जाइए इंसान है इंसान, लेकिन उस तरह का इंसान आप उनको ना कहिए, एक संत कहिए, आप भगवान का अवशेष कहिए।
जी जी
उनको देख करके जो है सो मन प्रसन्न हो गया, लगा कि भैया हमारे मेला में ई जो आई है ना, हमारे मेला को पूर्ण कर दी, अब तो हमको दूसरे चीज का जरूरत ही नहीं। नौ दिन तक लगातार भागवत कथा सुनाएंगी। और जब कथा सुनाना शुरू की, हमारे लगमा का इतिहास था, जो पहला दिन कथा होता था भीड़ कम आता था, दूसरा दिन से बढ़ता था, सब जगह होता है। लेकिन पहला जब वो कथा का सुनाना शुरू किया, जब लाउड स्पीकर पर आवाज गया, ऐसा मुंह अमृत बरसा उनके मुंह से, इतना मीठा वाणी था उनका, जितना सुंदर उनका मन, जितना सुंदर उनका ओजस, उनका तेज, उतना ही सुंदर उनका आवाज। और जब ध्वनि गूंजा चारों तरफ लाउड स्पीकर में, एक एक लोग यहाँ पर आ गए, पूरा कैंपस भर गया। हम लोग को उम्मीद है कि नौ दिन छोड़िए, तीन दिन चार दिन जाते जाते हम लोग को न बैठाने का जगह रहेगा, न दिखाने का जगह रहेगा। एलईडी स्क्रीन का व्यवस्था की है, उधर लगाएंगे उधर लगाएंगे, लोग जो है सो भागवत कथा सुनेंगे। ये हमारी धर्म का जो है सो प्रचार करने के लिए, हमारा जो सनातन धर्म है, हिंदू धर्म है, जिस जो जिस जिसमें हम लोग माता रानी की पूजा करते हैं, उसी को तो प्रमोट करने के लिए आई।
जी बिल्कुल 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 बिल्कुल
तो हमारा तो सबसे मुख्य आयोजन पूजा के बाद ये है। उसके बाद हम लोग का जगरना जो होता है, जिस दिन पट खुलता है माता का, यहाँ पे देखिएगा पूरा कैंपस में आदमी का जो है सो सिर्फ मुंड दिखाई देगा आपको। उसमें जो कैमरा आप घुमाइएगा ना तो आपको सिर्फ मुंडी दिखाई देगा, जैसा रैली उली में देखते हैं। और जब पट खुलता है, एक साथ लोग जयकारा लगाते हैं, दुर्गा मैया की जय हो, दुर्गा महारानी की जय हो, और लोग आंख बंद करते हैं। और हम उस चीज़ को महसूस किए हैं सालों साल। तो अभी तो पट नहीं खुल रहा है, लेकिन उस चीज़ को हम अभी जी रहे हैं। हम आपको बताते हैं कि जब पट खुलता है, उस जयकारा के बीच में ऐसा लगता है कि आपको सीधा भगवान से भेंट हो गया है, आपका आत्मा पवित्र हो गया है, आपका मन शुद्ध हो गया है, आप भगवान से जुड़ गए हैं। और वो पट खुलता है, और जैसे ही पट खुलता है, खोइछा भरने वाला आपको जो दिखेगा, कहाँ कहाँ से? पूरा मिथिलांचल से, सहरसा, मधेपुरा, बेगूसराय, दरभंगा, सीतामढ़ी। अब भैया पूरा केलुआ घाट से गाड़ी उड़ी नहीं घुस पाता है, इतना गाड़ी आ जाता है, स्टैंड चार चार को बनाना पड़ता है। तब उस दिन से आपको मेला दिखेगा, जो मेला खोज रहे हैं आप, उस दिन से दिखेगा भीड़ आपको। हम लोग भर दिन यहाँ पे आकर के बैठे रहते हैं और लोगों के सेवा में लगे रहते हैं, देखते रहते हैं कि कहाँ से आ रहा है, कौन आ रहा है। वही हमारा गांव जहाँ पर सालों भर कोई नहीं आता, हम लोग गांव के लोग कुछ आते हैं, घूमते हैं, लेकिन अचानक से जो मेला में इतने सारे लोग हमारे यहाँ आ जाते हैं तो भैया लगता है कि भाई हमारे गांव की माता रानी का कृपा देखिए, कितने सारे लोगों को ला के खड़ा कर दिए और हमारे गांव में आए। माता रानी के पास तो आए, लेकिन लगमा गांव में आए, और लगमा गांव में आए तो हमारा भैया गांव धन्य हो गया। बाहर के जैसे आप आए हमारा गांव धन्य है, ये तो माता रानी की कृपा से ना है, आपको खोज के बुलाए हैं। सबको नहीं मौका मिलता है इनकी सेवा का। भगवान जिसको याद करते हैं, जिसको मौका देते हैं, उसे आप लोगों को मौका मिला, भगवान खोजे, आप लोगों को खोज के बुलाए हैं, तो उस दिन हम लोग का पट खुलता है। उसके बाद फिर बेलनौती का पूजा होता है, बेल का पूजा होता है, बेल के पेड़ का। किस पूजा के दिन होता है?
छठी के दिन।
छठी के दिन। उस दिन पूरे गांव के लोग यहाँ एकत्रित हो जाते हैं। दो दो को बैंड पार्टी रहता है, बड़ा बड़ा दो दो टीम रहता है, आ, साउंड रहता है, डीजे का साउंड रहता है, घोड़ा गाड़ी रहता है, सब लोग तैयार होकर के, और दो दो गाड़ी को सजाया जाता है, जिसमें हमारे सभी पंडा जी लोग और भगवान के सभी रूप को जो है सो हनुमान जी गदा लेकर के रहते हैं। वो शोभा यात्रा जो देखते हैं अन्य जगह पर, उसी तरह का। और हम लोग फिर यहाँ से निकलते हैं और रास्ता होते हुए, पूरा रास्ता को साफ करवाया गया, होते हुए हम लोग जाते हैं गांव में और उस कोना में जाते हैं, वहाँ पे बेल के पेड़ का पूजा होता है विधिवत, और फिर गाते बजाते हुए हम लोग आते हैं। एकदम लगेगा कि भैया एकदम क्या हो रहा है। उसके बाद फिर यहाँ बलि प्रदान के दिन जब आप आइएगा तो यहाँ जब रात में, रात से ही यहाँ कूपन लेने के लिए भीड़ लगा रहता, भर रात लोग मार करता, संभालने के लिए पचास पचास आदमी तैनात रहता। और यहाँ से लेके नदी तक जो है सो वो पाठा का लाइन लगा हुआ रहता है, लोग चढ़ाते हैं, लोग ऐसा बताते हैं कि उनकी मनोकामना पूर्ण हुई। हालांकि हमारा तो वैसे ही हो जाता है, हमको कभी इसकी ज़रूरत ना पड़े, हाँ ना हमको लगता है कि भगवान को हमको ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हम एक्सपीरियंस किए हैं कि मेरा सब मनोकामना यहाँ से पूरा हो जाता है।
जी।
और वो पाठा वाले दिन आप आइएगा, दंग रह जाइएगा, और इतना यहाँ पे जयकारा लगता है और लोग रहते हैं, धूप में खड़े रहते हैं घंटों घंटों भर पाठा लेकर के, श्रद्धा ऐसी है। फिर परीक्षा होता है, पाठा जाता है, मुंडी डुलाता है, परीक्षा जो परीक्षा में पास होता है वही करता है, जो एक्सेप्ट नहीं किए भगवान वो रिजेक्टेड हो जाता है। तो बहुत कम में होता है कि रिजेक्टेड होता है, जो जिसका भावना गंदा होगा और तुम पाठा चढ़ा लोगे तो तुम्हारा भगवान एक्सेप्ट कर लेंगे, तो वो भी है पावर। मुंडी डुलाता है ऐसे ऐसे करके पाठा। उसके बाद जो है जब बलि प्रदान होता है बलि प्रदान होने के बाद हम लोग के यहाँ पहला दिन से ही यहाँ पे जो है ना आरती होता है। शाम में जो है सो यहाँ भागवत खत्म होगा, फिर आरती शुरू होता है। और जिस तरह से ग-, वाराणसी में गंगा आरती होता है, पूरा ही कैंपस में लोग भरे होते हैं।
अच्छा अच्छा,
यहाँ पे मंदिर पर लोग खड़ा होकर के लड़की लोग रहती है, सब आरती गाती है और आरती होता है, फिर प्रसाद वितरण होता है, एक दिव्य दृश्य होता है। और ये चीज़ चलता है अनवरत अंतिम पूजा तक चलता है। उसके बाद जो है हम लोग के यहाँ रावण दहन का कार्यक्रम, रावण दहन हम लोग के यहाँ शुरू हुआ था। इस इलाका में पहला मेला है जहाँ रावण दहन शुरू हुआ था। अब और जगह भी होने लगा है, लेकिन रावण दहन जो हम लोग के यहाँ हो रहा है इस बार, वो रावण दहन कहीं नहीं हो रहा है। पूरा डिजिटल है, तीर भी छूटेगा डिजिटली। हाँ डिजिटल, हाँ राम जी तीर भी छोड़ेंगे, रावण को तीर भी लगेगा, रावण हंसेगा भी।
ऊपर थ्री डी थ्री डी टाइप में।
हाँ मतलब डिजिटल अब क्या है वो तो सुने हम देखे नहीं।
शायद मुझे लगता है आकाश में थ्री डी टाइप कुछ ऐसा होने वाला है।
हाँ कुछ होने वाला है, कुछ भव्य होने वाला है।
जी जी,
और जब बम फूटता है ना हमारे यहाँ रावण का, तो आप देखिएगा नदी है यहाँ पे, नदी के उस पार सैकड़ों गांव है, तो बहुत लोग तो आ जाते हैं, बहुत लोग बांध पे देखिएगा एक किलोमीटर दूर बांध पर खड़ा होकर लोग रावण देखता है।
हाँ, हम्म, हम्म, दूर दूर से देखते हैं।
हम लोग दौड़ते थे, बच्चा थे, जब एगो बम फूटता था तो दौड़ते थे। यहाँ पे क्या होता है कि <laughs> फोड़ने से पहले जो है सो एगो बम दस गो फोड़ दिया जाता ताकि लोग निकले घर से।
हाँ,
तो हम लोग बच्चा थे, जैसे ही बम में आग लगाया जाता था तो हम लोग घर पे सोचते जा रावण जल गया जल गया, छूट न जाए, दौड़ते थे, आते थे, देखते थे नहीं अभी तैयारी चल रहा, अभी खरो नहीं हुआ। तो ये रावण दहन से है। और जब वो विस्फोट होता था, बच्चा थे तो कान दाब लेते थे, आ गार्जियन लोग कान दबा देते थे कि, कि बच्चा है कान में, हाँ कुछ हो न जाए।
नाजुक होता है।
और अब तो मान लीजिए महसूस करते हैं उस कंपन को, जब रावण का जो बम फूटता है ना, थरथरा जाता है के बार शरीर, और घंटों तक विस्फोट होता रहता है। वो दृश्य भी देखने लायक रहेगा। उसके बाद फिर रावण दहन के बाद उस दिन का भीड़ भी आप देखने लायक रहेगा, पूरा मानव समुद्र उमड़ जाता है। उसके बाद फिर रात को अक्षरा सिंह का पूरा रात प्रोग्राम होगा, आप देखिएगा यहाँ पे लाखों लोग जुटे रहेंगे और एक छोटा सा गैदरिंग नहीं होगा, एकदम सिक्योरिटी टाइट, ग्रामीण सिक्योरिटी टाइट। इतना शराब का चलन है, गांव-गांव में गुंडा लफुआ हो गया है, लेकिन हमारे यहाँ हिम्मत नहीं है कि आकर के कोई मेला में या कुछ कर ले, हिम्मत नहीं है। उसी समय में जो है सो <laughs> पुलिस का ट्रीटमेंट बाद में होता है कानूनन तरीके से, यहाँ पे उसी जगह <laughs> ठोकैया हो जाता है, इतना ठोकैया होता है कि दोबारा वो नहीं आता है मेला, नहीं आता है।
पहले उसका
चाहे आप कितनों बड़का टिप साहब रहिए, उस सब बार नहीं चलने वाला है। कोई अपने आप को बाहुबली कहता है ना यहाँ, उस सब, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं।
सही बात, सही, बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग सबका दिल खोल के स्वागत करते हैं और सब लोग जानते हैं इस गांव के बारे में कि इस गांव में शांतिपूर्वक आइए, देखिए, सब मान सम्मान देगा, तो ऐसा कुछ होता नहीं। वो हो गया। फिर जो विसर्जन होता है हम लोग का, जो विसर्जन होता है, ये सारा चीज़ तो आपको खुशी से बता दिए कि ये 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 मेला में होता है। जब विसर्जन होता है तो हम लोग का उस दिन मुंह से आवाज़ नहीं निकलता है। हम अभी बोले थे कि ये मेला हम लोग के लिए जीवंत सपना है। हम लोग दस दिन तक सपना देखते रहते हैं, अनेकों चीज़ देखते रहते हैं। देखिए ना कितने दुकान के लोग अभी आ ही रहे हैं, कहाँ कहाँ से आ रहे हैं किसी को नहीं जानते हैं। सब लोग हमारे गांव में आकर के एक अस्थायी घर बना लेते हैं, परिवार के साथ रहते हैं, दिन भर होटल चलाते हैं, रात में अपना खाना बनाते हैं, रहते हैं, हजारों लोग आकर के रहते हैं। तो भैया लगता है कि बाहर से आकर के, समझिए कोई गेस्ट आपके घर में आया है जिससे आपको लगाव हो, और वो जब जाने लगे तो एक गेस्ट तो हमारे माता जी सबसे बड़े, और दूसरा गेस्ट देखिए इतने सारे लोग तो एक जगह पे जमा हो जाते हैं, तो हम लोग के लिए वो बहुत ही व्याकुल कर देने वाला दृश्य होता है। ऐसा लगता है कि कोई हसीन सपना देख रहे हो उस चीज़ का जो चीज़ हमको मिल नहीं सकता है, जैसा हम लोग देखते हैं। और जब आँख खुलता है तो खोजते हैं, खोजते हैं, है ना। जिस चीज़ की आपको लालसा होती है और आप सपना में देखते हैं कि हमको वो चीज़ मिल गया, जब आँख खुलता है तो आप छटपटाते हैं कहाँ है वो चीज़, फिर लगता है कि अरे वो तो सपना था, आप दुखी हो जाते हैं। होता है ये चीज़, वही चीज़ बोल रहे हैं, ये बहुत बड़े स्केल पे एक जीवन सपना है। और जब विसर्जन होता है, अभी जो लोग आपको हंसते हुए खेलते हुए मेला में नजर आएंगे, वही सब लोग कोई उदास होकर उधर बैठा रहेगा, कोई उदास होकर उधर बैठा रहेगा, और सब लोग कंधा पे उठा करके सारे भगवान को निकालते हैं। और जो जयकारा उस दिन लगता है, एक जयकारा लगता है पट खुलने वाले दिन, उसमें उत्साह होता है, उसमें उत्साह होता है, उसमें खुशी होता है कि माता आ रही है, लोग एकदम नारा लगाते हैं खुश होकर के, हंस करके। लेकिन एक जयकारा लगता है विसर्जन के दिन भी, लेकिन वो जयकारा जब आप सुनिएगा ना तो आपका कलेजा जो फटल रहेगा वो और चिथड़ा उड़ जाएगा। वो जयकारा जो लगता है, लोग रोते हुए उठाते हुए, सैकड़ों की भीड़, जैसे बेटी विदा होती है तो पीछे पीछे लोग जाते हैं गाड़ी तक, वैसे पूरे इलाका के लोग आकर के, महिला, बच्चे, जवान, बुजुर्ग, जो बीमार है वो भी आता है गाड़ी पर बैठ करके, और सब लोग जाता है नदी तक। और जब विसर्जन हो जाता है सब रोते हुए आते हैं, अपने अपने घर चले जाते हैं। शांति, सन्नाटा, खत्म सब चीज़। तो वही चीज़ है ये मेला लगमा का, इसीलिए आप जान रहे हैं क्योंकि इसको हम लोग जीते हैं। मेला लगाया नहीं जाता है, पूजा किया नहीं जाता है, ये लोग हमारे दिनचर्या का विषय है। माता रानी हम लोग के एक एक काम में इन्वॉल्व रहती हैं पूरे साल। तो दस दिन तक वो आती हैं, मूर्ति के स्वरूप में जरूर आती हैं, लेकिन हम लोग के लिए माता मूर्ति नहीं रहती है, माता जो है वो जीवित स्वरूप में रहती है। आपको मूर्ति दिखेगा वहाँ पे, लेकिन लगमा के लोग जब उधर देखते हैं तो उनको लगता है कि माता रानी वहाँ पे है, और उनको जब पानी में गिराया जाता है तो आंख से आंसू निकल जाता है। इस तरह का स्थिति होता है। और क्या आपको बताएं, बहुत भावुक करने वाला क्षण होता है। हम लोग कहाँ कहाँ नहीं गए, बड़े बड़े शहर में गए, हम लोग दिल्ली जैसे शहर में गए, कलकत्ता गए, पढ़ने के दौरान बहुत जगह जाने का मौका मिला। क्या नहीं है वहाँ पे, कौन सा भौतिक चीज़ नहीं है, है कि नहीं? लेकिन अभी आप हमको एक करोड़ रुपया दीजिएगा कि जाओ कलकत्ता में मेला देखाओ, लेकिन हम लोग नहीं जाएंगे। वो आत्मा से जुड़े हुए हम लोग। इसीलिए जब हम लोग जन्म हम लोग का हुआ था तो कांधा पे आते थे, ऐसे माँ बाप के कांधा पे। जब पैदल चलने लायक हुए तो उंगली पकड़ के आते थे। जब खुद से चलने लायक हुए तो घर में बहुत सारे बच्चे होते थे, गेस्ट लोग आते थे, वो सबके साथ झुंड बना के आते थे। जब स्कूल में गए तो स्कूल के दोस्तों के साथ रहते थे। हम लोग का तो जो, जो उम्र है इसी भाव में गुजरा है। यहाँ पे एक लगाव है, इसी मेला से तो हम लोग को सब चीज़ जीवन में प्राप्त हुआ है। सारा जीवन का उतार चढ़ाव इसी मेला से देखे हैं, जिए हैं। तो ये ना मेला है हम लोग के लिए, ना पूजा है, हम हम लोग के लिए तो एक भाव है और बहुत भाव से हम लोग इससे जुड़े रहते हैं। और निश्चित रूप से बहुत ही ज़्यादा हम लोग इससे आत्मा से जुड़े हुए हैं और बहुत हम लोग भावुक रहते हैं, हमारे पूरे गांव के लोग इस मेला को लेकर के। और इसी तरह से आप लोग भी आइए, सब लोग आइए और अनवरत ये चीज़ चलता रहे। जो चीज़ हमारे बाबा के समय में शुरू हुआ, हमारे पिताजी देखे, आज हम देख रहे हैं, कल हमारी अगली पीढ़ी देखेगी। इसी तरह से इस गांव पे, इस इलाके के लोगों पर और सभी लोगों पर माता का आशीर्वाद बना रहे और सबका भला होता रहे, यही हमारा भगवान से प्रार्थना है। और सब लोग आइए मेला में और एंजॉय कीजिए। मुंह से बताने के लिए बहुत चीज़ है, लेकिन जीने के लिए आपको यहाँ आना पड़ेगा। और वैसे भी आप लोग आते ही हैं, चूँकि इनको चूँकि ये सब चीज़ तो बोलना पड़ेगा तब तो ये दिखाएंगे, ये तो सीधा नहीं बोलेंगे खड़ा होके कि जी लीजिए, तो सब इतना बोलना पड़ा। बाद में की लगमा जरूर आइए एक बार दुर्गा मेला में। और जो बच्चे एंजॉय करते हैं उसको छोड़ दीजिए, आकर के माता की मूर्ति के सामने दो मिनट खड़ा हो जाइएगा, आपके जीवन का सारा जो आपके अंदर बुराई है ना, वो अपने आप दुख मर जाएगा, आपको मांगना उंगना नहीं पड़ेगा।